इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आरओसी के कंप्लायंसेस के बारे में। जी हाँ, तो यहाँ पे सितंबर मंथ अपना स्टार्ट हो चुका है। तो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के क्या क्या एनुअल कंप्लायंसेस होती है, कितनी कॉस्ट आती है, कौन से ऐसे कंप्लायंस है जो कि मैंडेटरी होते हैं, कौन से ऐसे कंप्लायंस नहीं है जो कि मैंडेटरी नहीं होते हैं। प्लस अगर आप मान लीजिए बिजनेस वगैरह भी नहीं कर रहे, लेकिन अगर स्टिल अगर आपके पास में प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो क्या कंप्लायंस को फुलफिल करना ज़रूरी है, कितनी पेनल्टी आपके ऊपर लग सकती है, कितनी लेट फीस लग सकती है, कितनी ड्यू डेट्स वगैरह रहती है। तो गाइस ये सारी भाई जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। वीडियो को गाइस शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर आप लोग एक एक्सपर्ट के माध्यम से अपनी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के कंप्लायंसेस को फुलफिल करना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले गाइस अगर हम लोग कंप्लायंस की बात करें, मेजरली यहाँ पे दो टाइप के कंप्लायंस होते हैं। एक होते हैं आपके ROC Compliance, एक होते हैं आपके इनकम टैक्स कंप्लायंस। जो आरओसी के कंप्लायंस होते हैं, आरओसी मतलब रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज होता है बेसिकली, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट यानी कि एमसीए बेसिकली हैंडल करता है। सेकंड टाइप के जो कंप्लायंस होते हैं वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट यहाँ पे सिंपली तरीके से हैंडल करता है, और ये दोनों ही कंप्लायंस आपको हर साल यहाँ पे फुलफिल करने पड़ते हैं। तो देखिए हम लोग शुरुआत करते हैं सिंपली ROC Compliance के साथ में। तो सबसे नंबर वन के ऊपर जो मैंडेटरी यहाँ पे कंप्लायंस आता है वो आता है D I R three K Y C। जी हाँ, तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, कंपनी के जितने भी डायरेक्टर्स होते हैं उन सभी को अपनी हर साल जो है यहाँ पे री केवाईसी करानी पड़ती है। जैसे आप लोगों ने बैंक में भी आप कई बार जो है री केवाईसी वगैरह कराते होंगे, तो वैसे ही यहाँ पे सेम काइंड ऑफ the फंडा है। मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स यानी कि एमसीए के साथ में आपको एवरी ईयर जितने भी डायरेक्टर्स हैं उन सभी का पैन कार्ड, आधार कार्ड वगैरह देखकर वापस आपको यहाँ पे केवाईसी करानी पड़ती है। और ये सभी जो फॉर्म्स होते हैं वो आपके डिजिटली साइन होते हैं जो भी डायरेक्टर्स होंगे उनके साथ में। आपको मैं बताना चाहूंगा, अगर आप ये फॉर्म को फिलअप नहीं करते या ड्यू डेट वगैरह को मिस कर देते, नॉर्मली इसकी जो ड्यू डेट होती है वो थर्टी सितंबर रहती है हर साल, और कभी-कभी ये एक्सटेंड भी होती रहती है। अगर आप यहाँ पे ड्यू डेट के पहले यहाँ पे फाइल नहीं कर पाते हैं, मान लीजिए ड्यू डेट के बाद फाइल करना चाहते हैं, तो पाँच हज़ार रुपये की पेनल्टी आपके ऊपर लग सकती है। साथ में ड्यू डेट के बाद में क्या होगा, आपका जो डिन नंबर होगा वो सिंपली तरीके से डीएक्टिवेट हो जाता है। और उसका सबसे बड़ा नुकसान यही है कि अगर आपका डिन नंबर डीएक्टिवेटेड है तो आप यहाँ पे एमसीए की साइट के ऊपर कोई भी जो है आरओसी का फॉर्म वगैरह कंप्लायंस से रिलेटेड या कोई भी फॉर्म हो गया वो आप फाइल नहीं कर पाओगे। तो ये बहुत ही मेजर कंप्लायंस है कि एवरी ईयर आपको टाइमली जो है अपनी केवाईसी यहाँ पे करानी चाहिए। सेकंड टाइप का गाइस जो यहाँ पे कंप्लायंसेस होता है वो होता है एजीएम एनुअल जनरल मीटिंग और एडीटी वन फॉर्म, जो कि एक ऑडिटर का फॉर्म होता है। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों ने कई बार जो है बड़ी बड़ी कंपनीज के अंदर एजीएम का नाम सुना होगा, जो पब्लिकली लिस्टेड कंपनीज होती है। लेकिन भाई जो छोटी छोटी कंपनीज भी होती है, जो स्टार्टअप्स होते हैं, जो प्राइवेट कंपनी बनाते हैं, उनको भी एजीएम यहाँ पे कंडक्ट करनी पड़ती है। बस फर्क इतना सा होता है कि छोटी कंपनियों के अंदर ये केवल ऑन the paper होती है, वरना नॉर्मली ये होता है कि कंपनी के जो डायरेक्टर्स होते हैं, जो शेयर होल्डर्स होते हैं, वो सिंपली तरीके से एजीएम को यहाँ पे कंडक्ट करते हैं ताकि कंपनी का जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है या कोई भी डिसीजन वगैरह लेना है उसके ऊपर वोटिंग वगैरह कर सके।
साथ में गाइस अगर मैं इसकी ड्यू डेट वगैरह की बात करूँ तो यहाँ पे छः महीने की ड्यू डेट रहती है। मतलब यहाँ पे बेसिकली जैसे आपका फाइनेंशियल ईयर एंड होता है मार्च के अंदर, उसके विद इन द सिक्स मंथ्स आपको ये एजीएम कंडक्ट करनी पड़ती है। मतलब अल्टीमेटली आपका thirty September basically last due date रहेगा। एजीएम के अंदर नॉर्मली जो डिस्कशन है, जैसे कि ऑडिटर यहाँ पे कौन कौन जो है कंपनी के अंदर अपॉइंट वगैरह होगा, डिविडेंड का पेमेंट करना है कि नहीं करना है, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस हो गई, प्लस कंपनी के जो सीईओ है, सीटीओ है, सीएफओ है, जो बड़े बड़े लेवल वाले जो अधिकारी है उनकी सैलरी वगैरह कंपनसेशन कितना होना चाहिए, तो ये सारी डिस्कशन वगैरह रहती है। अब गाइस इसके अंदर जो मेन हमारा फॉर्म फाइल होता है वो ए टी वन फाइल होता है, क्योंकि एजीएम के अंदर हम लोग ये डिस्कस करते हैं कि कंपनी के अंदर ऑडिटर कौन रहेगा। अब आप लोगों के माइंड के अंदर कंफ्यूजन होगी क्या ऑडिटर को अपॉइंट करना जरूरी है, कंपलसरी है? तो जी हाँ, स्टैचुरी जो ऑडिट होती है प्राइवेट कंपनी के अंदर वो कंपलसरी होती है और आपको एजीएम के अंदर डिसाइड डिसाइड करना होता है कि यहाँ पे अपॉइंटमेंट और इंटीमेशन कौन होगा ऑडिटर का, और ए टी वन फॉर्म के थ्रू वो आपको आरओसी को भेजना पड़ेगा। तो जैसे आपकी एजीएम यहाँ पे कंडक्ट होगी तो within the fifteen days of the AGM आपको फाइल करना पड़ेगा। तो गाइस एजीएम की जैसे ड्यू डेट जो थर्टी सितंबर रहती है, अगर आप इसको एक्सटेंड भी करना चाहते हो तो आपको बिफोर द ड्यू डेट यहाँ पे तीन महीने का एक्सटेंशन मिल सकता है। और जो एडीटी वन फॉर्म है, जैसे एजीएम यहाँ पे कंडक्ट हो जाती है विद इन द फिफ्टीन डेज आपको आरओसी को यह फाइल यहाँ पे जो है सबमिट करनी पड़ेगी। गाइस बात करते हैं एओसी फोर फॉर्म की। तो देखिए हम लोगों ने एडीटी वन तो यहाँ पे फाइल कर दिया ऑडिटर का। अब एओसी फोर फॉर्म के अंदर क्या होता है, कंपनी के जितने भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं, जैसे कि बैलेंस शीट हो गई, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हो गया, ट्रेडिंग अकाउंट हो गया, डायरेक्टर्स की रिपोर्ट हो गई, तो ये सारी चीज़ें जो है एओसी फॉर्म के अंदर यहाँ पे कंबाइन होती है, अटैच होती है और आरओसी को जो है within the thirty days of the AGM यहाँ पे फाइल होती है। यानी अगर मैं एजीएम की लास्ट ड्यू डेट की बात करूँ तो थर्टी सितंबर हो गई और उसके विद इन द थर्टी डेज यानी कि थर्टी अक्टूबर तक आपको ये एओसी फोर फॉर्म जो है यहाँ पे फाइल करना पड़ता है। अगर टाइमली यहाँ पे फाइल नहीं करोगे तो भाई अच्छी खासी पेनल्टी है, हंड्रेड रुपीज़ पर डे की यहाँ पे आपके ऊपर पेनल्टी लग सकती है अगर आपने अपने फाइनेंशियल जो स्टेटमेंट है वो आरओसी को यहाँ पे टाइम के ऊपर नहीं भेजे तो। इसके बाद गाइस अगला जो हमारा फॉर्म होता है वो एमजीटी सेवन और सेवन ए करके फॉर्म होता है। सेवन ए बेसिकली स्मॉल कंपनीज के लिए होता है। ये एक सिंपली तरीके से एनुअल रिटर्न होती है कंपनी की। इसके अंदर ये बताया जाता है कि यहाँ पे जो थर्टी फर्स्ट मार्च था हमारा, यानी कि यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर जब एंड हुआ तब कंपनी के अंदर कौन कौन भाई शेयर होल्डर थे, कौन कौन यहाँ पे डायरेक्टर थे, कोई भी कुछ चेंजेस वगैरह हुआ है, तो ये सारी चीज़ें जो है एम जी टी सेवन करके फॉर्म आता है, वो उसके अंदर यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स जो है फिलअप करके आरओसी को यहाँ पे बतानी पड़ती है क्या कंपनी का यहाँ पे जो मैनेजमेंट वगैरह है उसके अंदर कोई खास यहाँ पे चेंजेस हुआ है कि नहीं हुआ। और इसकी अगर मैं ड्यू डेट की यहाँ पे बात करूँ तो within the sixty days from the AGM आपको फाइल करना पड़ता है। यानी एजीएम आपकी लास्ट ड्यू डेट हो गई थर्टी सितंबर तक और उसके विद इन द सिक्सटी डेज यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ नवंबर तक आपको हर साल यहाँ पे M G T seven compulsory तरीके से फाइल करना पड़ता है। और same kind of the thing है, फाइल नहीं किया तो जो पेनल्टी है वो अच्छी खासी है, हंड्रेड रुपीज पर डे की यहाँ पे पेनल्टी आपके ऊपर लग सकती है। इसके बाद में गाइस जो कंप्लायंस रहता है वो हमारा इनकम टैक्स का रहता है, यानी कि हम लोगों ने आरओसी का कंप्लायंस फुलफिल कर लिया, एडीटी वन फाइल कर लिया, एमजीटी सेवन फॉर्म फाइल कर लिया, एओसी फोर फॉर्म फॉर्म फाइल कर लिया।
अब इनकम टैक्स की बात करूँ तो यहाँ पे हर साल आपको I T R six form यहाँ पे फाइल करना पड़ता है। यहाँ पे थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 आपकी लास्ट डेट रहेगी, यानी नॉर्मली हमेशा थर्टी फर्स्ट अक्टूबर ही रहती है। और इसमें क्या होता है, I T R six form के अंदर आपके जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बने हैं, आपका ट्रेडिंग अकाउंट है, पी एंड एल अकाउंट है, बैलेंस शीट है, ये सारे फिगर जो है ना वो I T R six form के अंदर यहाँ पे जाते हैं। इसके अलावा गाइस अगर आपने इस ड्यू डेट को यहाँ पे मिस कर दिया तो भाई पांच हजार रुपए से भी ज्यादा की आपके ऊपर यहाँ पे पेनल्टी लग सकती है। प्लस जो टैक्स बनेगा उसके ऊपर इंटरेस्ट और जितना भी पेनल्टी वगैरह होगा वो अलग से यहाँ पे चार्ज होता है। अब गाइस बात करते हैं कि कई लोग कंफ्यूज ये होंगे कि क्या इसके अंदर सीए को हायर करना जरूरी है, क्या ऑडिटिंग की इसके अंदर रिक्वायरमेंट है। तो देखिए दो टाइप की मेजरली इसके अंदर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के अंदर ऑडिट होती है। एक होती है आपके स्टैच्यूटरी ऑडिट। तो स्टैच्यूटरी ऑडिट का मतलब ये हो गया कि आप आरओसी की कंप्लायंस जो यहाँ पे फॉर्म्स वगैरह फाइल कर रहे हो, अपनी बैलेंस शीट अपलोड कर रहे हो, अपना पी एंड एल अपलोड कर रहे हो, तो उसके अंदर डेफिनेटली आपको स्टैच्यूटरी ऑडिट करवानी पड़ेगी, यानी कि सीए को हायर करना पड़ेगा। आपके हर एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर सीए के यहाँ पे साइन वगैरह होंगे। सेकंड टाइप की जो ऑडिट होती है वो होती है टैक्स ऑडिट, जो कि डिपेंड करती है कि आपका कंपनी का टर्नओवर कितना है। नॉर्मली टैक्स ऑडिट की जो लिमिट होती है वो दस करोड़ की होती है, यानी टर्नओवर अगर आपका दस करोड़ को क्रॉस करता है तब आपको ऑडिटिंग की रिक्वायरमेंट है। अगर आपका कंप्लीटली बिजनेस यहाँ पे डिजिटल है, मोर देन 95% आपका जो है रेवेन्यू जो है डिजिटली आता है। लेकिन अगर आपका कैश के अंदर धंधा है तो आपके लिए जो सिंपली लिमिट है वो एक करोड़ रुपए की यहाँ पे रहती है, अगर मैं टैक्स ऑडिट की यहाँ पे बात करूँ तो। इसके अलावा देखिए गाइस अगर मैं बात करूँ क्या ये सारे के सारे कंप्लायंस भाई कंपलसरी है, तो जी हाँ बिल्कुल कंपलसरी है। आपको सारे जो आरओसी की कंप्लायंस है, आपको जो इनकम टैक्स के कंप्लायंस है, दोनों ही फुलफिल करने पड़ेंगे। इवन अगर आपके पास में एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, अगर आप बिजनेस वगैरह नहीं कर रहे हैं, आपका बिजनेस ऑलमोस्ट बंद हो चुका है, लेकिन अगर आपने प्राइवेट कंपनी जो है ओपन करवा के रखी हुई है तो स्टिल आपको ये सारे के सारे जो कंप्लायंस मैंने आपको बताया वो mandatory compliance है और सारे आपको फुलफिल करने पड़ेंगे। अगर नहीं करोगे तो भाई अच्छी खासी पेनल्टी लगेगी, प्लस इजीली भी आप अपनी प्राइवेट कंपनी को जो है क्लोज नहीं कर पाओगे जब तक इन कंप्लायंस को आप फुलफिल नहीं करोगे। अब देखिए गाइस अगर मैं बात करूं कि कितनी यहाँ पे यार कॉस्ट आएगी अगर आप ये सारे एनुअल कंप्लायंस वगैरह करते हैं, क्योंकि नॉर्मली जैसे मैंने बताया कि इस, इन सभी के अंदर आपको एक प्रोफेशनल की यहाँ पे रिक्वायरमेंट पड़ेगी, यानी कि एक्सेप्ट the D I three K Y C आपको मोस्टली सारे फॉर्म्स के अंदर जो है प्रोफेशनल जो चार्टर्ड अकाउंटेंट होते हैं, जो कंपनी सेक्रेटरीज होते हैं, उनकी आपको हेल्प की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, प्लस उनके सिग्नेचर वगैरह भी अटैचेस वगैरह होते हैं। तो नॉर्मली यही रहता है कि जो छोटे स्टार्टअप होते हैं, जो प्राइवेट कंपनीज वगैरह बनवाते हैं, वो जैसे अपनी कंपनी बन जाती है उसके बाद में वो एक प्रोफेशनल को यहाँ पे हायर कर लेते हैं ताकि वो उनके सारे एनुअल कंप्लायंस वगैरह को फुलफिल कर सके। तो अगर मैं एक एवरेज यहाँ पे कॉस्ट की बात करूँ तो यहाँ पे टेन थाउजेंड पर ईयर तक यहाँ पे आपकी कॉस्ट बेसिकली स्टार्ट हो जाती है, जिसके अंदर आपके सारे गवर्नमेंट के चार्जेस वगैरह हो गए, प्रोफेशनल फीस वगैरह हो गई, ये सारी चीज़ें यहाँ पे इंक्लूड रहती है। और ये डिपेंड करता है फीस की आपकी कंपनी का टर्नओवर वगैरह कितना है, कितने आपके ट्रांजेक्शन वगैरह है, क्या आपके ट्रांजेक्शन नल है नहीं है, तो ये सारे बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिसके ऊपर ये चीज़ें डिपेंड करती है। कि गाइस अगर आप लोग यहाँ पे एक प्रोफेशनल के थ्रू हेल्प लेना चाहते हो, कंसल्टेंसी बुक करना चाहते हो, तो उसके लिंक मैंने आप लोगों को ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो गाइस अब आप लोगों को यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि ROC की कौन से कंप्लायंस है जो कि मैंडेटरी है और इनकम टैक्स के यहाँ पे कौन से कंप्लायंसेज है जो आपको प्राइवेट कंपनी के अंदर यहाँ पे फुलफिल करने ही पड़ेंगे। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.